स्वागत है बच्चों आप सभी का Bhushan science nursing YouTube channel पे और Bhushan Science Plus के ऐप पे। ये वो चैनल है, ये वो प्लेटफॉर्म है, ये वो ऐप है जो आप सभी के Nursing करियर को जो है एक नए आयामों तक लेकर जाने वाला है। क्योंकि Bhushan Science की या हमारे टीम की कह सकते हैं आप कि हमेशा ये कोशिश रही है कि इंडिया के हर Nursing स्टूडेंट को एक ऐसा नॉलेज, एक ऐसा ज्ञान, एक ऐसा पढ़ने का तरीका हम सिखाएँ जिससे वो दुनिया के किसी भी एग्जाम को क्रैक करने लायक हो जाए। बशर्ते आपको जो है हमारा साथ देना होगा, आपको भी साथ में मेहनत करनी होगी, क्योंकि बिना मेहनत के तो बीज भी अंकुरित नहीं होता है। तो हम लोग तो इंसान हैं। तो बड़ा गर्व महसूस करते हुए मैं आप सभी का भूषण अटवार, आप सभी का Bhushan Science Nursing YouTube channel में स्वागत करता हूं। और आज हम लोग B.Sc Nursing 1st Sem, B.Sc Nursing 1st Sem के एनाटॉमी, एनाटॉमी की क्लास में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं, जिसमें आज हम लोग पढ़ने वाले हैं transport across the cell membrane, या फिर किसी किसी बुक में इसको बोला गया है transport across the plasma membrane. दोनों एक ही चीजें हैं। और यहां पर हम लोग पैसिव diffusion, पैसिव diffusion पढ़ने वाले हैं। फिर हम लोग यहां पर जो है Facilitated diffusion पढ़ने वाले हैं, ऑस्मोटिक प्रेशर पढ़ने वाले हैं। एक्टिव प्रोसेस में हम लोग प्राइमरी, सेकेंडरी, कैरियर, वेसिकुलर, ये सब कुछ हम लोग आज की क्लास में कवर करने वाले हैं। Good evening Vaishali, good evening mister Ramesh, good evening Sonelal, good evening Shivani Bhusari, welcome, welcome to all of you. मेरे प्यारे बच्चे बहुत सिंसियर है और बहुत जल्दी जल्दी आ जाते हैं। हम लोग भी इतने सिंसियर नहीं थे, सिंसियर तो हम लोग टीचर बनने के बाद हुए हैं। ठीक है, कोई बात नहीं। और ये मैं आपको बता दूं कि B.Sc Nursing 1st Sem वाले जितने भी बच्चे हैं, दो, जो 2023 में जिनका एडमिशन हुआ है, उन सभी के लिए हमारे पास हमारे ऐप पे एक लाइव कोर्स शुरू हुआ है। B.Sc Nursing 1st Sem का ऑनलाइन लाइव कोर्स शुरू हुआ है, जिसमें हम B.Sc Nursing के पांचों सब्जेक्ट्स आपको पढ़ा रहे हैं। एनाटॉमी पढ़ा रहे हैं, physiology पढ़ा रहे हैं, fundamental of nursing first, sociology और साइकोलॉजी, ये पांचों सब्जेक्ट्स आपको पढ़ा रहे हैं। ये कोर्स 15 अगस्त से स्टार्ट हो चुका है, तो अभी ज़्यादा समय नहीं बीता है। फटाफट से आप Bhushan Science Plus के ऐप को डाउनलोड कर लीजिए और इस कोर्स को आप ज्वाइन कर सकते हैं। इस कोर्स में आपको मिलेगा सारे सब्जेक्ट्स की लाइव क्लासेस, प्लस उसके साथ साथ उसकी रिकॉर्डिंग।
साथ में आपको मिलेगा हर चैप्टर का, हर सब्जेक्ट का PDF notes, topic wise MCQ और क्वेश्चन बैंक, जिसमें आपको शॉर्ट क्वेश्चन और लॉन्ग क्वेश्चन हम देंगे। तो आपके सेमेस्टर एग्जाम की पूरी तैयारी हम करवा रहे हैं। अगर आपके दिमाग में कोई क्वेरी है, कोई डाउट है, तो हमारा हेल्पलाइन नंबर आपके सामने है। आप इन दोनों नंबर में से किसी भी नंबर पे कॉल कर सकते हैं और हमसे बात कर सकते हैं। हम आपकी सहायता के लिए हमेशा अवेलेबल है। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं आज की क्लास को। आज की क्लास को हम शुरू करते हैं। बेहतरीन क्लास होने वाली है, बहुत गजब का कंसेप्ट आपको मैं पढ़ाने वाला हूं। ठीक है, रोज की तरह आप लोग, मुझे पता है, बहुत उत्साहित है पढ़ने के लिए। और यहाँ पर Santosh Kumar good evening, Naveen Kumar good evening बेटा। ठीक है, तो आइए क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो देखो, हम लोग बात कर रहे हैं transport across the plasma membrane की। ओके, चलिए, कोर्स की फीस कितनी है? कोर्स की फीस है नौ सौ निन्यानवे रुपए। नौ सौ निन्यानवे रुपए फीस है, जिसमें आज की डेट में ट्वेंटी परसेंट ऑफ है, मतलब आपको मिल जाएगा सेवन नाइन्टी नाइन में। आप अगर B Sc nursing 1st Sem की बुक्स भी अगर खरीदने जाएंगे ना, तो वो बुक्स भी आपको चार पाँच हज़ार से कम की नहीं मिलेगी। और यहाँ आपको वीडियो क्लासेस, नोट्स, बनी बुनाई नोट्स आपको मिल रही है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर मिल जाएंगे, सब कुछ मिल जाएगा, कुछ भी आपको परचेस करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, मोहम्मद सानू, ओके बेटा, चलिए आकांक्षा कुमारी आ गई है, गुड। ठीक है, एक सेकंड, तो हम लोग स्टार्ट करते हैं क्लास को। Transport across the plasma membrane. देखो, ये जो कंसेप्ट है, ये कंसेप्ट बड़ा ही सिंपल सा है, बड़ा ही सिंपल सा है। मतलब जैसे ये कोई सेल है, अब ये सेल जो है ये सेल जो है, इस सेल के कोई मॉलिक्यूल है जो सेल के अंदर आना चाह रहा है और कोई मॉलिक्यूल सेल के बाहर जाना चाह रहा है। तो ये किन मैकेनिज्म्स के थ्रू, किन प्रोसेसेस के थ्रू जो है ये मॉलिक्यूल्स इस plasma membrane या इसी को हम क्या कह रहे हैं, Cell membrane कह रहे हैं। तो कौन से मैकेनिज्म्स है जिसके थ्रू ये जो है plasma membrane के अक्रॉस जो है जाएंगे। क्लियर, समझ में आई बात आपको? ठीक है, तो यहां पर मैं आपको वही कंसेप्ट समझाने जा रहा हूं। मेरा ऐप पे क्लास नहीं चल रहा है, जो बच्चे ऐप पे देख रहे होंगे वो यूट्यूब पे आ जाएंगे। देखो क्या होता है कि जैसे ये सेल है, अब भाई सेल के अंदर मॉलिक्यूल कोई आना चाह रहा है तो वो बेसिकली दो तरीके से आ सकता है। एक तो एनर्जी की मदद से, मतलब एनर्जी उसको लग, लग रही है, और एक जो है विदाउट एनर्जी, मतलब विदाउट एटीपी, कोई एनर्जी खर्च नहीं। तो ऐसा कब होता है? ऐसा तब होता है जब किसी मॉलिक्यूल का, जैसे ये मॉलिक्यूल है, अब इसके जैसे यहां पर चार मॉलिक्यूल्स हैं और इसके जैसा यहां पर एक मॉलिक्यूल है, मतलब इस साइड में इसका हायर कंसंट्रेशन है, है और इस साइड में इसका लोअर कंसंट्रेशन है। तो जब मॉलिक्यूल, कोई भी मॉलिक्यूल हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन के साइड पर मूव करता है, तब उसको किसी भी एनर्जी की जरूरत नहीं पड़ती है, तब उसको किसी भी एनर्जी की जो जरूरत है वो नहीं पड़ती है। तो ऐसी प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? ऐसी प्रोसेस को हम कहते हैं पैसिव, passive transport. ठीक है, और दूसरा केस ले लो कि ये एक मॉलिक्यूल है, ये यहां पर मान लीजिए दो मॉलिक्यूल है और यहां पर जो है एक, दो, तीन और चार, मतलब इस साइड में इस मॉलिक्यूल का लोअर कंसंट्रेशन है और इस साइड में इसका जो है हायर कंसंट्रेशन है। तो मॉलिक्यूल अपने लोअर से हायर की तरफ मूव कर रहा है, तो इसको इस टाइम पे इसको लगेगी एनर्जी। इसको बिल्कुल ऐसा समझो कि, और हाँ, और इस प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे? Active transport बोलेंगे। ये बिल्कुल वैसा हो गया कि आप पहाड़ के ऊपर खड़े हो और पहाड़ से नीचे आपको ढकेला जाए, तो आप ऊंचाई से नीचे आ रहे हो और ऊंचाई से नीचे जब आ रहे हो तो आपको किसी भी टाइप की एनर्जी नहीं लग रही है। That is your passive transport.
करेक्ट। और अगर आप पहाड़ के नीचे हो और पहाड़ के ऊपर चढ़ रहे हो तो आपको एनर्जी लगेगी, है ना। तो इसको हम क्या कहेंगे? Active transport. बात समझ में आई सभी को? सभी को समझ में आया, हाँ या ना? सेकेंड सेमेस्टर तो शुरू है ना बेटा, आप प्लीज हमारे हेल्पलाइन पे फोन कीजिए यार। आपकी जो भी क्वेरी है, जो भी डाउट है, सब कुछ आपका क्लियर हो जाएगा। आप लोग हमारे इतने मैं फोन नंबर आपको हर क्लास में दिखाता हूं, आप लोग उन फोन नंबर पे प्लीज कॉल कीजिए ताकि आप जो है सारी क्वेरी को क्लियर कर पाओ, ठीक है। ऐप में बच्चे मेरी क्लास को शायद नहीं देख पा रहे हैं, ठीक है। मैं जो है आपको वो क्लास दिखा देता हूं, नहीं तो मेरे ऐप के बच्चे मुझसे नाराज हो जाएंगे, बोलेंगे सर आप यूट्यूब पे क्लास ले रहे हैं, ऐप पे क्लास नहीं ले रहे हैं। क्लियर? चलिए, तो देखो एक्टिव प्रोसेस और पैसिव प्रोसेस या active transport और पैसिव transport, ये मीनिंग समझ गए आप? ऐप में कुछ दिक्कत है? नहीं, आ गया, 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 आ गया। Okay, let's start the session. Okay, आप परफेक्ट है, now we can continue. Soni Kumari, Soni Kumari please आप मुझे कॉल कीजिएगा, अभी हम पढ़ लेते हैं। देखो तो ओवरऑल बोलने का मतलब यह है कि जब भी हमारे हायर कंसंट्रेशन के साइड से कोई भी मॉलिक्यूल अगर लोअर कंसंट्रेशन के साइड मूव कर रहा है तो इस प्रोसेस को हम कहते हैं पैसिव transport. और अगर कोई मॉलिक्यूल अपने लोअर कंसंट्रेशन के साइड से अगर हायर कंसंट्रेशन के साइड पे मूव कर रहा है तो इसको हम लोग कहते हैं active transport. ये दो वर्ड का मीनिंग क्लियर हो गया सबको? ये दो वर्ड का मीनिंग क्लियर हो गया सभी को? ये दो वर्ड का मीनिंग क्लियर हो गया, what is active transport and what is passive transport, ठीक है। तो जो सेल से कोई भी मॉलिक्यूल अगर अंदर से बाहर या बाहर से अंदर जाना चाह रहा है तो बेसिकली ये दो ही प्रोसेस से जाता है, या तो पैसिव प्रोसेस या तो एक्टिव प्रोसेस। तो पहले हम बात करेंगे पैसिव transport की। पहले हम बात किसकी करेंगे? Passive transport. अब जो ये पैसिव transport है।
Passive transport processes. तो passive transport प्रोसेस मतलब हम समझ गए कि मॉलिक्यूल जो है वो हायर टू लोअर कंसंट्रेशन के साइड पे मूव करेगा। इतना तो हम समझ गए, समझ गए कि नहीं समझ गए? ठीक है, समझ गए। अब देखो ये जो पैसिव प्रोसेस है मतलब ये विदाउट एनर्जी, विदाउट एनर्जी जो है ये प्रोसेस चलती है, है ना। अब इसके अंदर में दो प्रोसेसेस आ जाती है, दो प्रोसेसेस। एक को हम बोलते हैं diffusion, एक को हम कहते हैं diffusion और दूसरे को हम कहते हैं Osmosis. दूसरे को हम क्या कहते हैं? Osmosis. क्लियर? दूसरे को हम क्या कहते हैं? Osmosis. तो diffusion है और Osmosis है। अब इन दोनों को समझना बचा है। और प्लीज आप लोग एक बार जो है अपने दोस्तों में एक बार क्लास को शेयर कर दो, अपने दोस्तों में एक बार क्लास को शेयर कर दो, ठीक है। देखो पहले हम बात करेंगे diffusion की। Diffusion, तो diffusion जो है, diffusion जो है वो क्या है? एक सबसे पहला पॉइंट कि ये पैसिव प्रोसेस है। मतलब diffusion में एक बात तो हमें क्लियर है कि भाई मॉलिक्यूल जो है वो हमेशा अपने हायर कंसंट्रेशन के साइड से लोअर कंसंट्रेशन के साइड पे मूव करेगा, करेगा ना। ये बात तो क्लियर है क्योंकि ये पैसिव का टाइप है, पैसिव का टाइप है diffusion, और हम diffusion को ही समझना चाह रहे हैं। बहुत ध्यान से सुनना, बहुत मजा आएगा और बहुत इंपॉर्टेंट भी है, है ना। अब हम ये बोल सकते हैं कि पैसिव प्रोसेस है। अब ये पैसिव प्रोसेस जो है diffusion फर्दर दो टाइप की हो जाती है। एक को हम बोलते हैं simple diffusion, एक को हम बोलते हैं simple diffusion और दूसरे को हम बोलते हैं Facilitated diffusion. दूसरे को हम क्या कहते हैं? Facilitated diffusion. अब ये दोनों को समझना है कि simple diffusion क्या होता है और facilitated diffusion क्या होता है। तो पहले हम बात करते हैं simple diffusion की। पहले हम किसकी बात करेंगे? Simple diffusion की। देखो simple diffusion मतलब <coughs> मतलब क्या? Simple diffusion मतलब आप ये बोल सकते हो, simple diffusion मतलब आप ये बोल सकते हो कि जब भी, जब भी जैसे कोई एक कंटेनर है, ठीक है, इस कंटेनर के नीचे में मान लीजिए क्या लगा है, एक बर्नर लगा है, इसमें से हीट निकल रही है, ठीक है। अब इसके अंदर में क्या है, सॉल्यूशन है। अब सॉल्यूशन है तो हम जानते हैं इसके अंदर में सॉल्वेंट होगा प्लस सोल्यूट होगा, होगा। तो जैसे इसके अंदर में ये हो गया सॉल्वेंट, क्लियर, और ये हो गए सोल्यूट, ये सोल्यूट पार्टिकल हो गए, हो गए ना, ठीक है। अब क्या होगा कि जब यहां से हीट सप्लाई होगी तो एनर्जी इनको मिलती है, ठीक है, जिसकी वजह से क्या होता है कि ये जो सोल्यूट पार्टिकल्स है ये लगातार इधर का मॉलिक्यूल इधर, इधर का मॉलिक्यूल इधर, इधर का मॉलिक्यूल इधर, इधर का मॉलिक्यूल इधर घूमता रहता है, घूमता रहता है, ठीक है। ये एकदम फिजिक्स की भाषा में हो गया। अब जैसे हम बायोलॉजी की भाषा में, हमारे एनाटॉमी की भाषा में समझना चाहें तो क्या होगा, जैसे ये एक सिस्टम है, हमारे बॉडी का कोई भी सिस्टम ले लो, ठीक है, या इसको ऐसे ना समझते हुए ये देखो, ये सेल है, क्लियर। अब ये सेल है और ये आपकी plasma membrane है, ठीक है। अब कोई मॉलिक्यूल यहां पे जो है एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, एक दो तीन चार दस, दस मॉलिक्यूल बाहर है और ये सेम मॉलिक्यूल तीन अंदर है। कितने हैं? तीन अंदर है, तीन नहीं चार ले लो, चार अंदर है। अब हम बोलेंगे कि भैया simple diffusion हो रहा है। क्या हो रहा है? simple diffusion हो रहा है, मतलब मॉलिक्यूल जो है अपने हायर से अपने लोअर की तरफ मूव करेगा, जिस साइड में हायर कंसंट्रेशन है उसके वो लोअर के तरफ मूव करेगा। लेकिन कब तक मूव करेगा, कब तक मूव करेगा? तो पहले ये, पहले ये जो है एक मॉलिक्यूल आ गया, करेक्ट। तो अभी कितने हो गए, अंदर में पांच हो गए, बाहर में नौ हो गए। फिर एक और आ गया, मतलब अंदर में छह हो गए, बाहर में आठ हो गए। फिर एक आ गया, अब अंदर में सात हो गए और बाहर में भी सात हो गए। मतलब अब जो है कौन सी कंडीशन आ गई, अब कंडीशन जो आ गई that is your equal concentration हो गया बोथ साइड पे।
बोथ साइड पे इक्वल कंसंट्रेशन हो गया, मतलब इसको हम बोलते हैं इक्विलिब्रियम कंडीशन। तो जो simple diffusion होता है, simple diffusion में मॉलिक्यूल अपने हायर कंसंट्रेशन के साइड से अपने लोअर कंसंट्रेशन के साइड पे मूव तो करेगा, लेकिन वो कब तक करेगा? जब तक इक्विलिब्रियम की कंडीशन अचीव ना हो जाए तब तक, तब तक। ठीक है, बात समझ में आ गई। तो ये कब तक चलेगा? जब तक इक्विलिब्रियम ना आ जाए, जब तक दोनों तरफ मॉलिक्यूल का कंसंट्रेशन इक्वल ना हो जाए तब तक। अब जब इक्वल हो गया तो ये प्रोसेस अब रुक जाएगी। रुकती नहीं है प्रोसेस, असल में जितने मॉलिक्यूल अंदर आ रहे हैं उतने ही मॉलिक्यूल बाहर भी जाते हैं। मतलब ये एक मॉलिक्यूल अंदर आया तो ये उसके अगेंस्ट में एक मॉलिक्यूल बाहर चले जाएगा। तो ये प्रोसेस जो है लगातार चलती रहती है इसी टाइप से। अब यहां पर देखो, ये simple diffusion का मतलब समझ गए। अब कई सारे, कई सारे फैक्टर्स जो है वो ऐसे हैं जो इस simple diffusion की प्रोसेस को अफेक्ट करते हैं। सबसे पहला फैक्टर वो क्या है? डिस्टेंस। सबसे पहला फैक्टर क्या है? डिस्टेंस। अब भाई अगर इस मॉलिक्यूल को यहां से लेकर यहां तक आना है या फिर इस मॉलिक्यूल को यहां से लेकर यहां तक जाना है, तो भैया फास्ट कौन सा प्रोसेस होगा? ऑब्वियस सी बात है ये वाला फास्ट होगा और ये वाला स्लो होगा। तो जितना ज्यादा डिस्टेंस रहेगा उतना पैसिव diffusion स्लो होता है। ठीक है, दूसरा फैक्टर, दूसरा फैक्टर है कंसंट्रेशन। कंसंट्रेशन, कंसंट्रेशन मतलब जैसे मैंने यहां पे 10 मॉलिक्यूल बनाया था, यहां पे मैंने 3 मॉलिक्यूल बनाया था। अब 10 से 3 की तरफ जाने में 10 से 10 मॉलिक्यूल बाहर थे, है ना। अभी जैसे मैं फिर से करूं तो ये देखो, ये 10 बाहर है अभी। अब 10 बाहर है और 3 अंदर है। वहीं पर दूसरा केस ले लो, दूसरा केस ले लो कि यहां पर जो है 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 और यहां पर 2। अब ये मॉलिक्यूल भी यहां से यहां जाएगा क्योंकि ये भी हायर टू लोअर है, पैसिव diffusion चल रहा है, simple diffusion चल रहा है। अब बताओ फास्ट कौन सी प्रोसेस होगी? ऑब्वियस सी बात है ये वाली प्रोसेस फास्ट होगी। क्यों? क्योंकि यहां पे कंसंट्रेशन का जो डिफरेंस है वो इसके कंपेयर में ज्यादा है। यहां 20 है, यहां 2 है, यहां 10 है, यहां 3 है, तो भैया कंसंट्रेशन का डिफरेंस ज्यादा है या नहीं?
यादव जी, यादव जी देखो, एक बात आप लोग कान खोल के सुन लो यहां से। अब आप लोग एक नई दुनिया में आ गए हो। मुझे यहां पढ़ाते पढ़ाते 18 साल हो गए हैं, 18 साल से मैं पढ़ा रहा हूं, लेकिन एक बात आप समझ लो कि अगर आपने यहां से शॉर्टकट लेने की कोशिश की, जैसे यादव जी बोल रहे हैं कि Anatomy Physiology के वन शॉट वीडियो, अरे वन शॉट वीडियो का टाइम गया, 11 12 10th गया, अब नहीं करना है वो। अब जो है चीजों को समझो, क्योंकि अब आप प्रोफेशनल हो गए हो। डॉक्टर, डॉक्टर अगर बोले कि भाई एम-, एमबीबीएस करने जो बंदा गया है, इतनी मोटी मोटी बुक पढ़ता है, वो अगर वन शॉट वीडियो से पढ़ाई करने लगे और वही डॉक्टर जो वन शॉट वीडियो से पढ़ के आया वो तुम्हारा ऑपरेशन करने थिएटर में खड़ा हो जाए, तो तुम्हारी तो सिट्टी पिट्टी गुल हो जाएगी। या तुम्हारे किडनी का ऑपरेशन है और डॉक्टर बोल रहा है किडनी वाला चैप्टर तो इंपॉर्टेंट नहीं था, मैंने छोड़ दिया, और वो खड़ा हो गया किडनी का ऑपरेशन करने के लिए। भैया सेम चीज तुम्हारे ऊपर लागू होती है। अब जो है वो समय नहीं है, यू हैव टू, आपको डिसाइड करना होगा, आपको निश्चय करना होगा कि अब मुझे मेहनत करना है, अब मुझे मेहनत करना है। यहां से मेहनत का पर्याय नहीं है, ठीक है। बाकी सब चीजें बाद में बेटा, अपने सीनियर से पूछ लेना, ठीक है। तो कंसंट्रेशन, दूसरा पॉइंट कंसंट्रेशन। तो कंसंट्रेशन का डिफरेंस जितना ज्यादा रहेगा उतना फास्ट जो है diffusion की प्रोसेस रहेगी। तीसरा टेम्परेचर। हमको पता है कि जब भी हम टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो वो टेम्परेचर की जो एनर्जी होती है, वो टेम्परेचर की जो एनर्जी होती है वो मॉलिक्यूल्स को मिलती है और मॉलिक्यूल फास्ट घूमते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए बताऊं तो आप घर में जो है, अगर मान लीजिए आप घर में पानी गर्म कर रहे हैं, ठीक है, आपके घर में यहाँ पे पानी रखा है एक पतीले में और वो आप गर्म कर रहे हैं, तो थोड़े टाइम बाद क्या होता है, पानी जो है बॉईल होना शुरू हो जाता है। क्यों बॉईल हो रहा है? क्योंकि ये जो हीट एंड एनर्जी है वो यहाँ के वाटर मॉलिक्यूल्स को मिल रही है और वाटर मॉलिक्यूल जो है अब यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ मूवमेंट करना शुरू कर दिए हैं। मतलब एनर्जी मिलने से, हीट मिलने से मॉलिक्यूल का मूवमेंट का जो स्पीड होता है ना वो बढ़ जाता है। यहां पर भी सेम कंसेप्ट अप्लाइड है, ठीक है। तीसरा, तीसरा तीसरा पॉइंट समझ में आ गया, टेम्परेचर। अब चौथा पॉइंट वो है मॉलिक्यूलर साइज। अब भाई इतना बड़ा मॉलिक्यूल कोई है उसको सेल के अंदर आना है, और इतना बड़ा मॉलिक्यूल है उसको सेल के अंदर आना है, तो फास्ट कौन सा रहेगा? ऑब्वियस सी बात है ये फास्ट रहेगा और ये स्लो रहेगा। मतलब अगर बड़ा मॉलिक्यूलर साइज है तो पैसिव diffusion, simple diffusion जो है वो स्लो होगा। अगर मॉलिक्यूलर साइज बड़ा है तो, अगर मॉलिक्यूलर साइज छोटा है तो सिंपल diffusion फास्ट होगा। सिंपल diffusion कैसा होगा? फास्ट होगा। ठीक है, ओके, समझ में आई बात? ठीक है। अब आखिरी फैक्टर जो है आपका लिपिड सोल्युबिलिटी। लिपिड सोल्युबिलिटी मतलब सिंपल आप ये बोल सकते हैं कि कोई भी सब्सटेंस तेल घी में कैसा घुल सकता है। वाटर सोल्युबिलिटी मतलब पानी में कैसा घुल सकता है। जैसे मैं आपको बताऊं, मैं आपको अगर बताऊं तो जैसे मैं कुछ नाम लिखता हूं, ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं लिपिड सोल्यूबल मॉलिक्यूल्स के नाम अगर आपको पूछना चाहूं और वाटर सोल्यूबल मॉलिक्यूल कि हमारे बॉडी के अंदर में कौन से ऐसे सब सब्सटेंसेस है जो लिपिड सोल्यूबल है और कौन से ऐसे सब्सटेंसेस वाटर सोल्यूबल है, तो लिपिड सोल्यूबल में नाम आ जाएगा जैसे ऑक्सीजन का, कार्बन डाइऑक्साइड का, नाइट्रोजन का, ये सब क्या है? लिपिड सोल्यूबल है। और मैंने आपको पिछली क्लास में यह समझाया था कि जो plasma membrane को लिपिड सोल्यूबल मॉलिक्यूल बड़े आसानी से क्रॉस कर सकते हैं, लेकिन वाटर सोल्यूबल मॉलिक्यूल आसानी से क्रॉस नहीं कर सकते हैं, बताया था। अब वाटर सोल्यूबल के एग्जांपल्स जैसे आपका ग्लूकोज, जैसे आपका यूरिया, तो ये जो वाटर सोल्यूबल मॉलिक्यूल्स है ये बहुत ही स्लोली, बहुत ही स्लोली जो है मूवमेंट करते हैं सिंपल diffusion के थ्रू, और लिपिड सोल्यूबल मॉलिक्यूल बड़े फास्ट मूवमेंट करते हैं वाया दी सिंपल diffusion. बात समझ में आई सबको? सभी को बात समझ में आई? ठीक है, सभी को बात समझ में आ गई? क्लियर? कैलाश कुमार, गुड। ठीक है, तो ये हो गया आपका लिपिड सोल्यूबल, मतलब कौन कौन से फैक्टर अफेक्ट कर रहे हैं? Distance, concentration, temperature, molecular size और लिपिड सोल्यूबिलिटी।
क्लियर? अब दूसरा ये हो गया आपका, क्या हो गया, ये हमने पढ़ लिया क्या, simple diffusion. अब मैं आपको बताता हूं दूसरा टाइप जो है Facilitated diffusion। अब देखो इसके नाम में ही यहां पर समझ में आ रहा है कि diffusion तो है लेकिन भैया फैसिलिटेटेड है। मतलब ये वर्ड कहां से आया, फैसिलिटी से आया। मतलब कोई ना कोई स्पेशल टाइप की फैसिलिटी यहां पर दी जा रही है diffusion प्रोसेस के लिए, जिसकी वजह से इसको Facilitated diffusion कहा गया है। अब भैया कौन से टाइप की फैसिलिटी दी जा रही है यहां पर, ठीक है। अब जैसे मान लो कि ये सेल है, अब ये सेल में फॉर एग्जांपल आप ले लो कि इस सेल में ये इतने बड़े-बड़े membrane में छेद है, क्या है, पोर्स है, ठीक है। अब अगर इतना बड़ा मॉलिक्यूल अंदर आना चाहे तो आ सकता है क्या? आ सकता है क्या? बिल्कुल आ सकता है, क्योंकि ये जो है बड़े आसानी से इन छेद से होते हुए अंदर आ जाएगा। लेकिन अगर इतना बड़ा मॉलिक्यूल है और वो अगर यहां से अंदर आना चाहे तो वो यहां पर आके रुक जाएगा। तो भैया इसका मतलब ये है कि plasma membrane में छेद जो होते हैं, जिनको हम लोग पोर्स बोलते हैं, ये पोर्स से अगर बड़ा मॉलिक्यूलर साइज है तो क्या वो सेल के अंदर नहीं आ सकता या वो सेल के बाहर नहीं जा सकता? देखो मैं सेल के अंदर आने की बात हमेशा कर रहा हूं, लेकिन ये दोनों साइड के लिए इंप्लीमेंटेड है, सेल के अंदर आने के लिए भी और सेल से बाहर जाने के लिए भी। ओके, कंसीडर रखना। तो ये बड़ा मॉलिक्यूलर साइज जो है, क्या ये सेल के अंदर आ ही नहीं सकता? आ सकता है, आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है। कैसे आ सकता है? तो यहां पर ये एक प्रोसेस के थ्रू आएगा जिसको अपन बोलेंगे carrier mediated transport. ये carrier mediated transport process की मदद से अंदर आएगा। अब कैरियर मीडिएटेड मतलब कैरियर, कैरियर मतलब क्या होता है? जैसे अगर आपको आपके घर का सामान अगर शिफ्ट करना है ठीक है, शहर में आप अगर, आप अगर रूम पे रहते हो, आपको रूम का सामान शिफ्ट करना है तो आप कैसे शिफ्ट करोगे भैया? आप टेम्पो करोगे, आप मेटाडोर करोगे, आप ट्रक करोगे और उसमें सामान लाद के लेकर जाओगे। तो वो ट्रक, टेम्पो क्या हुआ? वो हुए कैरियर। क्या हुए? कैरियर, जो कैरी करते हैं। क्या करते हैं? कैरी करते हैं। तो यहां पर आपका सामान आपके घर के सामने उस मेटाडोर में, उस ट्रक में रखा गया और वो ट्रक चल के दूसरी जगह गया और वहां से सामान अनलोड हो गया। तो यहां पर भी वैसा ही होता है। ये जो plasma membrane होती है, plasma membrane पे एक प्रोटीन मिलता है। क्या मिलता है? एक प्रोटीन होता है। इस प्रोटीन का काम होता है ऐसे मॉलिक्यूल्स को transport करवाना, जिसको हम लोग कहते हैं कैरियर प्रोटीन। क्या कहते हैं? कैरियर प्रोटीन कहते हैं। और ये कैरियर प्रोटीन की मदद से, मतलब ये मॉलिक्यूल आएगा इसके पास और फिर ये मॉलिक्यूल इस बड़े मॉलिक्यूल को सेल के अंदर पहुंचाएगा, बिल्कुल एक ट्रक की तरह। अब अपने ऊपर रखेगा, चल भाई तेरे को अंदर छोड़ के आता हूं, और अंदर छोड़ के आने के बाद वो खुद वापस से अपनी जगह पे रिटर्न आ जाएगा। तो इस तरीके से ये कैरियर प्रोटीन जो है वो कैरियर मीडिएटेड transport में मदद करता है। तो इसी को अपन कहते हैं Facilitated diffusion। लेकिन एक बात ध्यान रखना, इसमें diffusion वर्ड लगा है, मतलब इस मॉलिक्यूल का, ये मॉलिक्यूल जब यहां पे था तो ऑब्वियस सी बात है इसका कंसंट्रेशन बाहर ज्यादा था और अंदर कम था। अब ये बाहर से अंदर आ रहा है अपने हायर से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ। क्लियर? तो diffusion वर्ड लगा है, लेकिन फैसिलिटेटेड मतलब कि एक कैरियर प्रोटीन किसी ऐसे मॉलिक्यूल की मदद कर रहा है जिसका मॉलिक्यूलर साइज बड़ा है और वो मॉलिक्यूल अपने हायर कंसंट्रेशन के साइड से अपने लोअर कंसंट्रेशन के साइड पे मूव कर रहा है। इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? Facilitated diffusion कहते हैं। खुशबू निषाद, देखो ये जो B.Sc Nursing 1st Sem का लाइव कोर्स है 15 अगस्त से शुरू हुआ है। इसकी सारी नोट्स मैं ऐप में दूंगा। यूट्यूब पर अभी कुछ फिलहाल डेमो क्लासेस चल रही है, कुछ दिनों बाद ये डेमो क्लासेस आना बंद हो जाएगी, सिर्फ और सिर्फ ऐप पे चलेगी क्लासेस। एक तारीख से साइकोलॉजी और फंडामेंटल ऑफ Nursing की डेमो क्लासेस शुरू होगी, वो भी हफ्ता दस, दस दिन तक आएगी और उसके बाद वो भी यूट्यूब पर आना बंद हो जाएगी। उसके बाद सारे सब्जेक्ट्स की क्लासेस सिर्फ और सिर्फ ऐप पर चलेगी। क्लियर?
क्लियर हो गई बात, समझ में आई बात आपको? परसों क्लास नहीं होगी, ठीक है, सैटरडे को नहीं होगी क्लास, संडे को भी नहीं होगी, और कल मोस्ट प्रोबेबली मैं आउट ऑफ स्टेशन हूं, तो मेरी क्लास भी शायद कल ना हो, ठीक है, अगर प्लान कैंसिल हो गया तो बात अलग। अब इसका मतलब आप समझ गए कि Facilitated diffusion क्या होता है, इतना मतलब समझ गए, ठीक है। अब क्या होता है कि जैसे मैं यहां पर जूम करता हूं, ये देखो, ठीक है, अभी देखो यहां पर, अब ये जो कैरियर प्रोटीन है इसको थोड़ा सा मैं समझाता हूं। कैरियर प्रोटीन जो होता है वो कुछ ऐसा होता है, मतलब ये ऐसा। अब यहां पे मैंने दो कर्व बनाए हैं अंदर में, इसका मतलब क्या है कि ये जो मॉलिक्यूल है, ये मॉलिक्यूल का साइज थोड़ा सा कम कर देता हूं समझने के लिए। ये मॉलिक्यूल आकर क्या होगा कि इस बाइंडिंग साइट पे आके लग जाएगा। मतलब जैसे ये, ये कैरियर प्रोटीन है, ये कैरियर प्रोटीन है, तो ये कैरियर प्रोटीन पे क्या रहते हैं, ये कैरियर प्रोटीन के ऊपर कुछ बाइंडिंग साइट्स होती है। क्या होती है? बाइंडिंग साइट्स। ये है आपका कैरियर प्रोटीन, ठीक है। अब ये जो बाइंडिंग साइट्स है उस पर आकर ये आपके मॉलिक्यूल जो है बाइंड होते हैं। अब इस कैरियर प्रोटीन पे कितनी बाइंडिंग साइट है? ये एक, दो, तीन और चार। मतलब इस कैरियर प्रोटीन की बाइंडिंग कैपेसिटी कितनी है? चार की। तो ये वाली जो प्रोसेस है Facilitated diffusion की जो प्रोसेस है वो कब तक चलेगी? वो कब तक चलेगी? तो जब तक इस कैरियर प्रोटीन, जैसे इसको मैं साफ कर देता हूं और ये वाला जो, ये वाला जो प्रोटीन है इसको मैं यहां रख देता हूं समझने के लिए, यहां रख दिया। अब ये जो प्रोसेस है Facilitated diffusion की कब तक चलती रहेगी? जब तक इसकी चारों बाइंडिंग साइट में मॉलिक्यूल आके बाइंड नहीं हो जाता। मतलब इसकी बाइंडिंग साइट की कैपेसिटी जब खत्म हो जाएगी, इसकी पूरी बाइंडिंग साइट किसी न किसी मॉलिक्यूल से पूरी भर जाएगी, तब ये प्रोसेस जो है Facilitated diffusion की जो प्रोसेस है ये स्लो डाउन हो जाएगी। अब ये मॉलिक्यूल क्या करेगा? अब ये बाइंडिंग हो गई, अब ये क्या हो गई? बाइंडिंग हो गई, तो ये मॉलिक्यूल ऐसे घूमेगा। कैसे घूमेगा? ऐसे। अरे यार ये मॉलिक्यूल ऐसे घूमेगा मान लो, और फिर ये जो मॉलिक्यूल है ये यहां से रिलीज हो जाएगा। फिर ये मॉलिक्यूल जो है, ये जो मॉलिक्यूल है ये फिर ऐसे रोटेट, अरे यार ये, हम्म, ये मॉलिक्यूल ऐसे रोटेट होगा, ठीक है। और रोटेट होने के बाद ये लाइन को हटा दो, ये रोटेट होने के बाद ये वाला जो मॉलिक्यूल है ये यहां से रिलीज हो जाएगा। फिर उसके बाद फिर घूमेगा वो, फिर दूसरा मॉलिक्यूल आ जाएगा। इस टाइप से ये जो कैरियर प्रोटीन होता है ये मॉलिक्यूल को बाहर से अंदर, बाहर से अंदर भेजते रहता है। तो यहां पर फैसिलिटी मिल रही है diffusion के लिए in the form of carrier protein, इसीलिए इस प्रोसेस को क्या कहा गया है, Facilitated diffusion कहा गया है। और ये कब तक चलती रहेगी, जब तक वो कैरियर प्रोटीन की बाइंडिंग साइट पूरी तरीके से फुलफिल ना हो जाए तब तक ये प्रोसेस चलती रहेगी, तब तक ये प्रोसेस चलती रहेगी। क्लियर, समझ में आई बात सभी को? ठीक है। अब हम बात करते हैं, diffusion हो गया है ना, ये देखो ये मैंने बताया था, ये देखो diffusion बोला था मैंने, diffusion के मैंने ये diffusion, diffusion के मैंने दो, दो टाइप, ये diffusion बोला था उसके दो, दो टाइप, simple diffusion बता दिया, Facilitated diffusion बता दिया। अब पैसिव transport का सेकेंड टाइप Osmosis. अब ये Osmosis क्या है उसको समझो, ठीक है। Osmosis क्या है उसको समझो। What is osmosis? Osmosis मतलब एकदम सिंपल भाषा में आपको समझा रहा हूं, ठीक है। जैसे मान लो ये एक कंटेनर है, इसके बीच में एक छन्नी रखी हुई है, जैसे चाय की छन्नी, चाय छानने की छन्नी होती है ना, वो रखी हुई है। तो चाय छानने की छन्नी जो है ये एक टाइप से परमिएबल membrane है। क्या है? पर परमिएबल membrane है, या आप बोल सकते हो, हाँ पर, परमिएबल membrane लिख दो, या फिर आप बोल सकते हो सिलेक्टिवली परमिएबल membrane. ये सिलेक्टिवली क्यों बोल रहे हैं इसको समझेंगे बाद में। अभी जान लो कि ये क्या है, परमिएबल membrane है, मतलब कि चाय की छन्नी है। अब मैंने क्या किया कि दोनों साइड जो है मैंने क्या भर दिया, कुछ सॉल्यूशन भर दिया।
मतलब सॉल्यूशन है मतलब पानी है, क्या है? पानी है और प्लस कुछ सोल्यूट है। इसके अंदर भी पानी है और प्लस कुछ सोल्यूट है। लेकिन, लेकिन ये यहां पर जो सोल्यूट है उसका साइज जो है इतना है, कितना है? इतना है। कितने? 9 मॉलिक्यूल है और साइज इतना बड़ा है। और यहां पर 1 2 3 4 5 6 7 8 9, फर्क समझ में आ गया दोनों सॉल्यूशन में। ये सॉल्यूशन या इसको हम बोलते हैं, ये जो है साइट ए है और ये साइट बी है। अब यहां पर प्रॉब्लम क्या हो रही है? प्रॉब्लम ये हो रही है कि जब ये मॉलिक्यूल जाना चाह रहा है तो ये जा नहीं पा रहा है, क्योंकि membrane में जो छेद है वो मॉलिक्यूल के साइज से छोटा है। दूसरा, ये जो मॉलिक्यूल है वो भी आना चाह रहा है तो ये भी नहीं आ पा रहा है क्योंकि इसका भी साइज बड़ा है। अब ऐसे कंडीशन में, ऐसे कंडीशन में Osmosis का रूल फॉलो होता है। जब मॉलिक्यूल मूवमेंट नहीं कर सकते तब Osmosis का रूल फॉलो होता है। क्लियर? तो इस कंडीशन में क्या होता है कि वाटर जो है, Osmosis का मतलब वाटर जो है it moves from its higher concentration side to lower concentration side. मतलब वाटर जो है वो खुद के हायर कंसंट्रेशन के साइड से अपने लोअर कंसंट्रेशन के साइड पे मूवमेंट करेगा। क्लियर? अब यहां पर सिंपल सा आप मान लो कि मैं यहां पर जो है 6 मॉलिक्यूल, मतलब यहां पर कितने हो गए, ये 15 मॉलिक्यूल हो गए और ये 9 मॉलिक्यूल है यहां पर। अब मुझे बताओ कि वाटर का कंसंट्रेशन ए साइड पे ज्यादा है या वाटर का कंसंट्रेशन बी साइड पे ज्यादा है? वाटर का कंसंट्रेशन किस तरफ ज्यादा है मुझे बताओ। मैसेज एपिक मिल, अब मैं अभी पढ़ाऊं कि तुम्हारा मैसेज मैं पढ़ लिया हूं कि सोशियोलॉजी साइकोलॉजी पढ़ाओ बोल रहे हैं। एपिक मिल टाइम, आप Bhushan Science Plus का ऐप डाउनलोड कीजिए, हमारे पास फ़र्स्ट सेम का रिकॉर्डेड बैच अवेलेबल है, सारी नोट्स है, आप वो कोर्स को एनरोल कर सकते हैं और वहां से आप सारी चीजें पढ़ सकते हैं, नोट्स भी आपको मिल जाएगी, क्लासेस भी आपको मिल जाएगी। क्लियर?
तो हाँ, क्या बोल रहे हैं सचारी दास बोल रही है कि बी साइड पे मॉलिक्यूल वाटर का कंसंट्रेशन ज्यादा है। ठीक है, अब इसको समझने की कोशिश करते हैं। जैसे यहां पे मैं थोड़ी देर बाद वापस आऊंगा, मैं आपको समझाता हूं। जैसे मान लीजिए ये आपके पास एक ग्लास है। अब ये ग्लास में आपने क्या किया, फॉर एग्जाम्पल आपने 10 एम एल वाटर डाला। समझने के लिए, कंसेप्ट समझने के लिए बता रहा हूं मैं। अब 10 एम एल वाटर डाला आपने, तो 10 एम एल वाटर में मान लीजिए 100 मॉलिक्यूल ऑफ वाटर है, समझने के लिए। अब आपने क्या किया, इसमें डाला शुगर। क्या डाला? शुगर। शुगर जो है मान लीजिए आपने डाला 1 ग्राम। कितना डाला? 1 ग्राम। 1 ग्राम में मान लीजिए 10 मॉलिक्यूल ऑफ शुगर है। कितने हैं? 10 मॉलिक्यूल ऑफ शुगर है। अब क्या होगा कि जब आपने वाटर डाला तो ये वाटर आ गया इसके अंदर, फिर आपने शुगर डाला 1 ग्राम तो ये शुगर आ गया। अब कुछ टाइम बाद क्या होगा कि ये शुगर जो है ये घुल जाएगी, मतलब पूरी शुगर जो है यहां पर फैल जाएगी, तो शुगर के पार्टिकल आपको दिखेंगे नहीं। तो यहां पे क्या हुआ था असल में, इस वाटर के अंदर में, इस ग्लास के अंदर में हुआ क्या कि जब एक शुगर मॉलिक्यूल, एक शुगर मॉलिक्यूल जब डिसॉल्व हुआ तो उसको डिसॉल्व करने के लिए एक वाटर मॉलिक्यूल लगा, तो एक वाटर मॉलिक्यूल खर्च हो गया एक शुगर मॉलिक्यूल को डिसॉल्व करने के लिए, है ना। अब मतलब यह हुआ कि अगर शुगर के 10 मॉलिक्यूल थे, शुगर के 10 मॉलिक्यूल थे, तो इसको डिसॉल्व करने के लिए वाटर के कितने मॉलिक्यूल लग गए? वाटर के मॉलिक्यूल लग गए 10। 10 मॉलिक्यूल ऑफ वाटर यूज्ड। इसका मतलब है कि यहां पर 100 मॉलिक्यूल थे जिसमें से 10 यूज हो गए, तो बचे कितने? 90 फ्री वाटर मॉलिक्यूल, क्योंकि 10 तो एंगेज हो गए किसमें, वो शुगर मॉलिक्यूल को डिसॉल्व करने में, तो बचे कितने? 90। 90 फ्री मॉलिक्यूल बचे। अब वहीं पर दूसरा एक केस ले लो जिसमें मैं क्या कर रहा हूं कि मैंने वही 10 एम एल वाटर डाला, मतलब मैंने वाटर के 100 मॉलिक्यूल डाले और इसमें मैंने शुगर डाली। इस बार मैंने शुगर जो डाली वो कितनी डाली? 2 ग्राम। 2 ग्राम मतलब 20 मॉलिक्यूल। कितने डाल दी? 20 मॉलिक्यूल। तो यहां पर कितना फ्री मॉलिक्यूल है? तो यहां पर 80 फ्री वाटर मॉलिक्यूल है।
ठीक है, यहां पर क्या है, 80 फ्री वाटर मॉलिक्यूल है इसमें, और इसमें कितना है, 90 फ्री वाटर मॉलिक्यूल है। ये बात समझ में आई क्या कि 90 फ्री कैसे आया और 80 फ्री कैसे आया, ये समझो, ये बताओ पहले, सबसे जरूरी ये है, तभी आपको Osmosis समझ में आएगा, नहीं तो सर पटकते रह जाओगे, Osmosis समझ में नहीं आएगा। क्लियर समझ में आया क्या कि यहां पर ये 90 फ्री मॉलिक्यूल कैसे आए और यहां पर 80 फ्री मॉलिक्यूल कैसे आए, ये समझ में आया क्या आपको? ये समझ में आया क्या आपको? क्लियर है ना, ये समझ में आ गया। इसका मतलब है कि यहां पर अगर ये 90 फ्री मॉलिक्यूल है तो जब आप ये वाला ग्लास, इसको मैं नाम दे रहा हूं 1 नंबर और इसको नाम दे रहा हूं 2 नंबर, तो 1 नंबर वाले ग्लास के कंपेयर में 2 नंबर वाले ग्लास में फ्री वाटर का कंसंट्रेशन ज्यादा है, फ्री वाटर का कंसंट्रेशन ज्यादा है। मतलब आप ये बोल सकते हो कि यहां पर हायर कंसंट्रेशन ऑफ वाटर है ग्लास नंबर 2 में, और ग्लास नंबर 1 में लोअर कंसंट्रेशन ऑफ वाटर है। है कि नहीं है? हाँ या ना? समझ में आया कि नहीं आया इतना कि ग्लास नंबर 1 में, ग्लास नंबर 1 में लोअर कंसंट्रेशन ऑफ वाटर और ग्लास नंबर 2 में हायर कंसंट्रेशन ऑफ वाटर क्यों है? यहां तक समझ में आया? समझ में आया? तो वैसा ही कंसेप्ट यहां पर अप्लाई होता है। अब यहां पे मुझे बताओ कि साइट ए में फ्री वाटर का कंसंट्रेशन ज्यादा है या साइट बी में फ्री वाटर का कंसंट्रेशन ज्यादा है? मुझे बताओ किस तरफ ज्यादा है, मुझे बताओ, जल्दी बताओ। ऑब्वियस सी बात है कि यहां पे फ्री वाटर ज्यादा है और यहां पे फ्री वाटर कम है, क्योंकि यहां पे सोल्यूट पार्टिकल ज्यादा है, यहां पे सोल्यूट पार्टिकल कम है, तो यहां पे फ्री वाटर ज्यादा है बी साइड में और ए साइड में फ्री वाटर कम है। अब मैंने आपको बोला Osmosis में क्या होता है कि वाटर जो है अपने हायर कंसंट्रेशन के साइड से अपने लोअर कंसंट्रेशन में मूव करेगा। मतलब यहां पे वाटर कहां से कहां मूव करेगा? वाटर यहां मूव करेगा बी से ए साइड पे। कहां मूव करेगा? बी से ए साइड पे मूव करेगा। क्लियर? और इसी को हम कहते हैं Osmosis. The movement of water from its Site of higher concentration towards the site of its lower concentration. मतलब यहां हमको सिर्फ और सिर्फ ध्यान लगाना है वाटर के मूवमेंट पे। यहां हमको सिर्फ और सिर्फ ध्यान लगाना है वाटर के मूवमेंट पे, सॉल्वेंट के मूवमेंट पे। हमको सोल्यूट से कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि सोल्यूट यहां मूवमेंट कर ही नहीं सकते। सोल्यूट का पार्टिकल साइज जनरली ऐसे केस में ज्यादा ही होता है जितना पोर साइज है उससे। Clear? Shivani Bhusari Bhushan science plus की ऐप को डाउनलोड करेंगे। समझ में आया Osmosis का concept? What is osmosis? What is osmosis समझ में आया कि नहीं आया? कि Osmosis मतलब होता है कि वाटर जो है वो अपने हायर कंसंट्रेशन के साइड से अपने लोअर कंसंट्रेशन के साइड पे मूवमेंट करेगा। इस Osmosis के कंसेप्ट में सोल्यूट का कंसंट्रेशन किस तरफ कितना है इससे कोई लेना देना नहीं है। यहां पे सिर्फ और सिर्फ ध्यान रखा जाता है वाटर के मूवमेंट का, वाटर के मूवमेंट का ध्यान रखा जाता है। क्लियर? गुड, एक्सीलेंट, है कि नहीं? अगर क्लास समझ में आई हो तो लाइक जरूर कीजिएगा, हमें भी पता लगे कि कितना समझ में आ रहा है। ठीक है, तो ये Osmosis कंसेप्ट मैंने आपको बेसिक चीज बताई है। आपके बुक में ये मात्र एक लाइन लिखी है, ये वाली, ये इतनी लाइन लिखी है और मुझे इतनी लाइन समझाने में पूरे 25 मिनट लग गए। कितने लग गए? पूरे 25 मिनट। तो बेटा पढ़ो तो ऐसा पढ़ो कि आपसे पूछने वाला क्वेश्चन पूछने के पहले दो बार सोचे कि मैं इससे क्वेश्चन पूछूं कि नहीं पूछूं। ऐसा ना हो कि वही मुझसे उल्टा क्वेश्चन कर ले और मैं आंसर ना कर पाऊं। कंसेप्ट ऐसे होने चाहिए, from the basic, from the basic. Clear? बात समझ में आई आपको, है ना? तो ये है Osmosis. अब ये Osmosis में और भी बहुत कुछ है, तो हम लोग नेक्स्ट क्लास में Osmosis के आगे के टॉपिक्स के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है। और जिस जिसने अभी तक B.Sc Nursing 1st Sem का कोर्स ज्वाइन नहीं किया है, अभी भी चांस है, जस्ट स्टार्ट हुआ है कोर्स, फटाफट से लाइव क्लासेस ज्वाइन कर लीजिए। ऐप को डाउनलोड कर लो, नीचे ऐप का नाम आ रहा है, नंबर आ रहा है, क्वेरी है फोन कर सकते हैं। सारे सब्जेक्ट पढ़ाए जाएंगे, लाइव पढ़ाए जाएंगे, रिकॉर्डिंग भी मिलेंगे, पीडीएफ नोट्स भी मिलेगा, एमसीक्यूज भी मिलेंगे, क्वेश्चन बैंक भी मिलेगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स भी मिलेंगे, सब कुछ आपको मिलेगा। गोल्डन चांस है। ठीक है, मैं आप सभी का नेक्स्ट क्लास जो है, अब कल शायद 90% चांस है कि मैं आउट ऑफ स्टेशन हूं। अगर कल मैं आउट ऑफ स्टेशन रहा तो कल मेरी क्लास नहीं होगी, और कल नहीं हुई मतलब सीधा मंडे को होगी, क्योंकि इस सैटरडे को थोड़ा ऑफिस में रिपेयरिंग का काम है, तो थोड़ा सा हमें नया डिजिटल बोर्ड आया है तो उसकी फिटिंग विटिंग करवानी है, लाइट वाइट थोड़ी सी इंप्रूव करवानी है, तो सैटरडे पूर्ण दिन उसमें जाएगा हमारा। तो नेक्स्ट क्लास जो है मंडे को होगी, ठीक है। तो मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye, have a nice day and thank you.